Hello friends, myself Vishesh Katiyar. तो आज हम लोग बात करेंगे yukti pramaan के बारे में। ठीक है, जैसा हम सभी लोग जानते हैं कि प्रमाण चतुष्ट में चरक ने ही yukti pramaan का वर्णन किया है, अन्य आचार्यों ने yukti pramaan का वर्णन नहीं किया है। ठीक है, यानी कि yukti pramaan का समावेश उन्होंने उपमान में ही कर लिया है, युक्ति को अलग से प्रमाण नहीं माना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं yukti pramaan की निरुक्ति, कि युक्ति जो शब्द है वो कहाँ से आया है। ठीक है, तो युज धातु में क्तिन प्रत्यय लगाने से युक्ति शब्द बना है। ठीक है, यानी जो युज धातु है उसमें अगर हम क्तिन प्रत्यय लगाएंगे तो उससे क्या है, युक्ति शब्द बना है। ठीक है, इसका जिसका अर्थ है उचित विचार और उपाय। ठीक है, तो युक्ति का अर्थ क्या हुआ, उचित विचार और उपाय आदि से युक्ति को समझा जा सकता है। ठीक है, तो ये हो गई इसकी निरुक्ति। उसके बाद आता है yukti pramaan का लक्षण। ठीक है, कि इसके लक्षण क्या है। तो लक्षण में चरक सूत्र स्थान 26 में चरक ने बताया युक्तिश्च योजना या तु पूज्यते। ठीक है, युक्तिश्च योजना या तु पूज्यते, यानी जिस वस्तु की जहाँ योजना उचित हो उस वस्तु को वहाँ योजित करना ही युक्ति है। ठीक है, यानी कि कोई वस्तु है उसकी जहाँ योजना, योजना से यहाँ पर संयोग को समझा जाता है कि जहाँ पर उसका संयोग उचित हो उस वस्तु को वहीं पर उसका संयोग करना या वहीं पर उसको योजित करना ही युक्ति है। ठीक है, फिर उसके बाद में चरक सूत्र स्थान 11 में चरक का एक श्लोक आया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बुद्धि पश्यति या भावान बहु कारण योग जान युक्तिस्त्री कालासा त्रिवर्गा साध्यते यया। ठीक है, इसका मतलब है बुद्धि पश्यति या भावान बहु कारण योग जान। बहु यानी बहुत, बहु का मतलब होता है बहुत, यानी बहुत से कारणों से, जो मतलब बहुत के कारणों से योग मतलब होता है उनका मिलना। ठीक है, यानी जब बहुत से कारण, जो अनेक कारण हैं उनके योग से, यानी उनके संयोग से, ठीक है, उनके संयोग से जो बुद्धि उत्पन्न से उत्पन्न जो भाव होते हैं, ठीक है, यानी कि जो बहुत से कारण हैं उनके योग से, ठीक है, उनके संयोग से जो भाव उत्पन्न होते हैं, ठीक है, उत्पन्न हुए भावों को जो बुद्धि, जो बुद्धि उस समय देखती है, देखने का मतलब यहाँ पर ज्ञान करने से है। ठीक है, जो बुद्धि उस समय देखती है या ज्ञान करती है उसे युक्ति कहा जाता है। ठीक है, और यह युक्ति जो है वो तीनों कालों का ज्ञान कराती है और त्रिवर्ग यानी धर्म, अर्थ और काम, ठीक है, उसकी सिद्धि जो है इसी युक्ति के द्वारा होती है। ठीक है, यानी कि इसका अर्थ हम इस प्रकार से देखते हैं कि अनेक कारणों के सहयोग से उत्पन्न हुए भावों को जो बुद्धि कारण संपत्ति के रूप में देखती है, अर्थात जो ज्ञान कराती है, उसे युक्ति कहा जाता है। इस युक्ति के द्वारा तीनों कालों के विषय का ज्ञान होता है तथा त्रिवर्ग धर्म अर्थ काम की सिद्धि इसी युक्ति के द्वारा होती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, दार्शनिक क्षेत्र में चरक ने ही प्रमाण चतुष्ट में युक्ति को प्रमाण माना है। ठीक है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि दर्शनों की क्षेत्र में जो चरक हैं आचार्य आचार्य चरक ने ही प्रमाण चतुष्ट में युक्ति को प्रमाण माना है। जो सुश्रुत आदि आचार्य हैं उन्होंने उसको प्रमाण नहीं माना है। ठीक है, आचार्य चक्रपाणि दत्त, जो आचार्य चक्रपाणि है वो टीकाकार हैं चरक संहिता के। ठीक है, तो उन्होंने कहा है yukti pramaan का अंतर्भाव अनुमान प्रमाण के अंतर्गत होता है। इन्होंने yukti pramaan का जो अंतर्भाव है वो अनुमान प्रमाण के अंतर्गत किया है। ठीक है, इन्होंने युक्ति में तर्क को प्रमुख लक्षण माना है। इन्होंने युक्ति जो प्रमाण है उसमें तर्क को मुख्य लक्षण माना है। फिर आता है उदाहरण कि युक्ति का हम उदाहरण कैसे समझेंगे। तो जिस प्रकार जल, कर्षण, बीज, ऋतु के संयोग से सस्य यानी धान्य की उत्पत्ति होती है, यानी कि जैसे जल, कर्षण, बीज और ऋतु के संयोग से जब ये चार मिलते हैं तभी क्या है, सस्य यानी धान्य की उत्पत्ति होती है। उसी प्रकार छह धातुओं यानी जो छह धातु षट धातु पुरुष है, पंच महाभूत, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी और आत्मा, इनके संयोग से गर्भ की उत्पत्ति होती है। यही yukti pramaan है। ठीक है, यानी कि जिससे ये चार चीज़ें बनती हैं, जल, कर्षण, बीज, ऋतु, उससे धान की उत्पत्ति होती है। वैसे ही जो छह धातु हैं, पंचमहाभूत और आत्मा, उनके संयोग से गर्भ की उत्पत्ति होती है और यही yukti pramaan है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है मथ्य मंथन मंथान। ठीक है, मथ्य मंथन मंथान, इन तीनों के संयोग से जिस प्रकार अग्नि की उत्पत्ति होती है उसी प्रकार युक्ति युक्त भिषक, द्रव्य, उपस्थाता और रोगी चिकित्सा के इन चार पादों के रहने पर रोगी की चिकित्सा की जाती है। ठीक है, तो ये जो है वो yukti pramaan के उदाहरण के अंतर्गत आते हैं। ये जो आपने अभी इसकी हिंदी देखी थी, इसका श्लोक यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, जल कर्षण बीज तु संयोगा सस्य संभवा युक्ति षट धातु संयोगात गर्भाणाम संभव स्थिता मथ्य मंथन मंथान संयोगाद अग्नि संभवा युक्ति युक्ता चतुष्पाद संपदादिन निब्रहणी। ठीक है, यानी कि जल, कर्षण और बीज के संयोग से सस्य यानी धान्य की उत्पत्ति होती है और युक्ति ही यानी कि युक्ति से होती है। ठीक है, और षड धातु यानी जो षड धातु हैं पंचमहाभूत और आत्मा, उनके संयोग से गर्भाणाम, ठीक है, गर्भ की जो है उत्पत्ति होती है और मथ्य मंथन और मंथान के संयोग से अग्नि की उत्पत्ति होती है। ठीक है, और चतुष्पाद जो चिकित्सा के चतुष्पाद हैं उनके रहने पर ही चिकित्सा होती है। फिर यहाँ पर हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है yukti pramaan को स्वतंत्र प्रमाण मानने का प्रश्न प्रश्न। ठीक है, कि जो yukti pramaan है उसे आचार्य चरक ने ही स्वतंत्र प्रमाण माना है। ठीक है, और मतलब क्यों माना है और कहाँ कहाँ पर माना है। ठीक है, तो yukti pramaan को स्वतंत्र प्रमाण मानने का प्रश्न। चरक ने सूत्र स्थान के ग्यारहवें अध्याय में युक्ति को स्वतंत्र प्रमाणों में से एक माना है, ठीक है। जो सूत्र स्थान का ग्यारहवां अध्याय है वहाँ पर चरक ने प्रमाणों में yukti pramaan को भी एक माना है, किंतु पुनः विमान स्थान में इसका अनुमान में ही समावेश कर लिया है। परंतु जब दोबारा विमान स्थान में उन्होंने वर्णन किया है तो yukti pramaan का जो समावेश है वो अनुमान में ही कर लिया है, ठीक है। चरक ने सूत्र स्थान ग्यारहवें अध्याय में सत असत परीक्षा के लिए युक्ति को प्रमाण माना है, ठीक है। जैसा कि वो ग्यारहवें अध्याय में युक्ति को प्रमाण मान रहे थे तो क्यों मान रहे थे? जो सत असत परीक्षा यानी सत्य असत्य की जो परीक्षा है उसके लिए उन्होंने युक्ति को प्रमाण माना है, ठीक है। परादि गुणों में भी युक्ति का वर्णन आया है, ठीक है। परापरत्व युक्ति चा संख्या संयोग एवं चा, ठीक है। तो वहाँ पर परापरत्व युक्ति यानी कि युक्ति का जो दस जो हमारे परादि गुण होते हैं उनमें भी युक्ति का वर्णन आया है, ठीक है। जहाँ आवश्यकता समझी है उसे अनुमान में समाविष्ट कर लिया है, ठीक है। तो चरक ने जहाँ पर आवश्यकता समझी है वहाँ पर इसको अनुमान में समाविष्ट कर लिया है और नहीं तो युक्ति को स्वतंत्र प्रमाण माना है, ठीक है। ओनली चरक लेट yukti pramaan यानी सिर्फ चरक ने ही yukti pramaan को माना है, जबकि जो अन्य हैं, अन्य दर्शन, टीकाकार और सुश्रुत आदि हैं, उन्होंने नो वन किसी ने भी युक्ति को प्रमाण नहीं माना है और इंटर कंपोज उसको मिला लिया है अनुमान प्रमाण में, ठीक है। जो युक्ति है उसको अनुमान प्रमाण के अंतर्गत मिला दिया गया है, सिर्फ जो चरक हैं उन्होंने युक्ति को प्रमाण माना है, ठीक है। अब आता है कि yukti pramaan की क्या विशेषताएं हैं, ठीक है। आयुर्वेद में इसकी विशेषता क्या है yukti pramaan की, इसको पढ़ने की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो yukti pramaan की विशेषताएं जो हैं वो निम्नलिखित हैं। पहली जो इसकी विशेषता है, बोथ the प्रयोजन ऑफ आयुर्वेद, जो आयुर्वेद के जो दो प्रयोजन है यानी स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम और आतुरस्य विकार प्रशमनम च, ठीक है। यानी स्वास्थ्य, जो स्वस्थ व्यक्ति है उसके स्वास्थ्य की रक्षा करना और जो रोगी व्यक्ति है उसके विकारों का प्रशमनम करना, ठीक है। तो ये जो हैं वो डिपेंड करते हैं यानी निर्भर करते हैं yukti pramaan पर, ठीक है। और दूसरा पॉइंट है जो सुश्रुत की जो स्वस्थ की परिभाषा है, ठीक है, सम दोषा सम अग्नि सम धातु मलय क्रिया प्रसन्न आत्मेन्द्रिय मना स्वस्थ यदि अभिधीयते, ठीक है। तो आप यहाँ पर उस श्लोक को भी डाल सकते हैं और जो उसकी परिभाषा है उसको भी लिख सकते हैं कि जो सुश्रुत की जो स्वस्थ की परिभाषा है, सम दोषा सम अग्नि सम धातु मलय क्रिया प्रसन्न आत्मेन्द्रिय मना स्वस्थ यदि अभिधीयते, वो भी जो है वो yukti pramaan पर निर्भर करती है। फिर अगला है ये जो श्लोक है यानी जो दोषों का जो संचय, समन और जो प्रकोप है वो ऋतुओं के अनुसार होता है, ठीक है। तो यह जो युक्तिपूर्वक विचार है वो दोषजन्य विकारों से बचने के लिए कहा गया है, ठीक है। यानी यहाँ पर भी yukti pramaan का जो वैशिष्ट्य है वो स्वतः सिद्ध है। और जो खुड्डाक चतुष्पाद यानी भिषक द्रव्य उपस्थाता रोगी, भिषक मतलब डॉक्टर, द्रव्य मतलब मेडिसिन, उपस्थाता कंपाउंडर या अटेंडेंट, रोगी मतलब पेशेंट, यानी जो चतुष्पाद हैं चिकित्सा के, खुड्डाक चतुष्पाद में को चिकित्सा में सफलता तभी मिलती है जब वह युक्तिपूर्वक चिकित्सा करता है। ठीक है। हेतु लिंग प्रशमन, हेतु लिंग प्रशमन और रोगों के पुनः उत्पन्न ना होने देने की युक्ति का ज्ञान रखने वाले चिकित्सक को ही राजा का चिकित्सक होने का निर्देश दिया गया है। ठीक है, तो yukti pramaan के बारे में ये तक बोल दिया गया है, हेतु यानी कारण, लिंग यानी लक्षण, प्रशमन यानी उसका शांत होना, और रोगा रोगों के पुनः उत्पन्न यानी दोबारा उन्हें उत्पन्न ना होने देने की युक्ति का जो ज्ञान रखता है, यानी जो चिकित्सक इनका ज्ञान रखता है उसे ही राजा का चिकित्सक देने होने का निर्देश दिया गया है। यानी कि वो चिकित्सक क्या होगा, अच्छा होगा, इसलिए उसे राजा का चिकित्सक होने का निर्देश दिया गया है। इस प्रकार आयुर्वेद में yukti pramaan का वैशिष्ट्य स्वतः सिद्ध है। ठीक है, तो जो हमने ऊपर जो पॉइंट्स देखे उनके आधार पर आयुर्वेद में yukti pramaan का जो वैशिष्ट्य है वो अपने आप सिद्ध हो जाता है। तो ये जो था yukti pramaan हमने शॉर्ट में देखा। ठीक है।